वैसे तो निधी के घर में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं थी निधी के शादी भी अच्छे खाजे परिवार में हुई थी लेकिन वो कहते हैं न कुछ लोग अपने आद़त से मजबूर होते हैं और ऐसा ही कुछ निधी के सस्राल वालों के साथ था वो आये दिन निधी से माई के से कुछ नो कुछ मंगवाते ही रहते और ये बात निधी को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी एक दिन निधी की साथ सरोच उसे बोलती है निधी बहू ज़र आपनी मा को फोन मिलाओ मुझे उनसे बात करनी है मा जी फोन तो मैं मिलादू लेकिन मा अभी घर पर नहीं है वो मोसी जी के यहां गई हुई है अगर कोई ज़्यादा ज़रूरी काम न हो तो आप उनके आने के बाद आप उनसे बात कर ले ना अरे घर पर नहीं है तो क्या हुआ मा जी उनका फोन खराब है इसलिए वो अपना फोन घर पर ही छोड़ कर गई है आखिर कौन सी बात है जो आप मेरी मा से बात करने के लिए इतनी परेशान हो रही है चल ठीक है कोई बात नहीं लेकिन एक बात बता तेरी मोसी तो सूरत में रहती है ना हाँ जी मेरी मोसी सूरत में ही रहती है लेकिन आप ऐसा क्यों पूछ रही है मैंने सुना हैं सूरत में बहुत अच्छी साडिया मिलती है बनार से तो बहुत जादा ही अच्छी मिलती है तो मैं सोच रही हूँ क्यों न तेरी मा से दो चार मंगवा लेती हूँ मेरी समदन इतना तो करी सकती है मेरे लिए मा जी मुझे एक बात नहीं संज में आती कि आप लोग हमेशा ही मेरे माई के वालों से भीग क्यों मांगती रहती हो हमारे घर में किसी चीज की कोई कमी थोड़ी है बहुत तो ये कैसी बाते कर रही है अपने लोगों से किसी चीज को मांगने में कैसी शरम है अपने लोगों से कोई चीज लेने को भीग नहीं कहते हैं बलकि एक दूसरे का प्यार बोलते हैं हम भी तो उनके लिए करते हैं अगर तेरे घर वाले हमारे लिए कर देंगे तो कुछ होगा थोड़ी न मा जी जब से मैं इस घर में शादी करके आई हूँ तब से मैंने अपने ससुराल वालों को ही अपने माई के वालों से भीग मांगते हुए देखा है कभी किसी चीज के लिए कभी किसी चीज के लिए कभी आप लोगों को उनकी लिए करते नहीं देखा मैंने माना की मैं जुबान की कड़वी हूँ लेकिन जो बात बोलती हूँ वो मैं सच ही बोलती हूँ अब आपको बुरा लगे या भला बहू तुम जरूरत से जादा बोल रही हो मैंने तुम्हारी मा को फोन लगाने के लिए बोला है जिस पर तुमने मुझे इतना लेक्चर दे दिया अब तुम फोन लगा रही हो या मैं खुद लगा लू और तुम्हारी कही साली बाते तुम्हारी मा से बोल दू नहीं मा जी ऐसा मत करिये मैं अभी मा को फोन लगा देती हूँ अगर आप उनसे कुछ बोलेंगी तो वो बिना बात के मुझे सुनाने लगेगी मैं तो अपने ससुराल वालों की इज़त के लिए ही बोल रही हूँ लेकिन जब अभी लोगों को ही अपनी इज़त की नहीं पड़ी है तो मैं क्या ही कर सकती हूँ निधी तना कहकर अपनी मां का फोन मिला देती है जिसके बाद निधी की मां से बात करके वो बहुत सारी सूरत से साड़िया मंगवा लेती है और उन्हें पैसे भी नहीं देती यह जो चीज़े निधी को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी लेकिन वो चाहा कर भी कुछ नहीं कर पा रही थी क्योंकि ना ही उसके माई के वाले कुछ बोलते और ना ही उसके सुसराल वाले सबात को मांने के लिए तैयार होते एक दिन वो गुस्से में अपने कमरे में बैठी थी तुम्हारे घरवालों से भीक में ऐसा क्या मांग लिया हमने जो तुमें गुस्सा आ गया ये पूछिये कि क्या नहीं किया बिना बात के माजी ने मेरी मोसी जी से बनारस साड़े मंगवा ली जिसके बाद मेरी मोसी की लड़की मुझे फोन करके बोल रही है कि दीदी आपके ससराल वाले हमेशा अपने माईकों वाले से भीकी मांगते रहते हैं क्या उनके पस कुछ है नहीं क्या अरे इसमें भीक मांगने वाली क्या बात है अरे बनारस की सारिया बहुत अच्छी होती है इसलिए मंगवाई होंगी अरे तो मामा जी से मंगवाने चाहिए ना वो भी तो बनारस में ही रहते हैं जरूरी है कि मेरे माई के वलों से ही बोल कर मंगवाना बस बहुत हो गया अब मैं जादा दिन बर्दाश नहीं कर पाऊंगी क्योंकि मुझे लोगों के ताने सुनना बिल्कुल भी बर्दाश नहीं है आप लोग जितनी जल्दी ये बात समझ ले तो अच्छा होगा निधीत न कहकर वहां से चली जाती है दिन बीटते हैं तब एक दिन दीपक के लिए उसके सस्रुआल में एक बहुत बड़ी गाड़ी आती है जिसे देखकर निधी के आखे खुल जाती है और वो दीपक से पूछती है दीपक जी पापा जी ने आपको ये गाड़ी क्यों भीजवाई है बलकि वो तो दहेज में पहले ही आपको चार पईये दे चुके है हाँ यार दे चुके हैं लेकिन शादी गाओं में हुई थी तो गाओं में दिया था ना यहाँ थोरी दिया था और वैसे मैंने मांगा नहीं था उनसे और बात यह है न कि कल जब मैं आफिस पहुचा तो पापा जी का फोन आया मैंने बात की तो कहने परिशान लग रहे हो तो मैंने उनको परिशानी बता दी कि मेरे पास तो गारी है नहीं तो आफिस आने में देर हो जाती है अब देर होती है तो बहुत सुनाता है तो मुझे घुस्सा आता है तो घुस्से में कुछ कर में सकता इसलिए परिशान हो जाता हूँ तो उन्होंने कहा कि दामाजी आपको चिंता करने की कोई जरूत नहीं है मैं कली गारी भिजवारा हda हूँ आपके लिए और उन्होंने ये गारी भिजवा दी अच्छा, उन्होंने भिजवा दी, तो आपने ले भी ली, आपको जरा से भी सरम नहीं आई क्या इसमें शरम क्या करना, अरे वो तुम्हारे ही पापा थो रही है, वो तो मेरे भी पापा जी है न और वो प्यार से कुछ दे रहे हैं, तो मैं मना करके उनका दिल दुखाऊंगा, अच्छा थो ही लगेगा फरक बस इतना है कि भीखारी बोल कर भीक मांगता है, कि मुझे भीक दे दो और आप लोग उस पर तौफा नाम का परदा डाल कर भीक मांग रहे हो पता नहीं मेरे माँ पापा ने किस बिखारी घर में मेरी शादी कर दी है जो शादी से लेकर अब तक मांगते ही आ रहा है लेदी अपनी जुबान को संभाल के बाद किया करो अब ये मत भूलो कि ये घर भी तुम्हारा है तो यहां के लोग भिखारी हो चाए अमीरो तुम्हें इनके साथ ही रहना होगा मुझे दुख ही इसी चीज़ का है कि अगर आप लोग सच में भिखारी होते या कोई चीज़ नहीं ले सकते तब आप लोग मेरे घर वालों से मांगते तो मुझे बुरा नहीं लगता लेकिन हर चीज से संपन होने के बाद भी आप लोग की लालच खतम नहीं हो रही है इस चीज का दुख है मुझे निधी के बहुत समझाने के बाद भी उसके सस्राल वाले उसकी बात नहीं सुनते थे आई दिन उसके मायके से वो किसी ना किसी बहाने से कुछ नो कुछ मंगवाते ही रहते समय के साथ अपनी आदरतों में सुधार ना लाने के कारण सच में उन लोगों की भीग मांगने की नौबत आ जाती है दीपक की नोख रिशल जाती है और गाओं के घर और जमीन सब कुछ घर वाले धोके से कबजा कर लेते हैं जैसे तैसे वो शहर के घर पर लोन लेकर काम करना शुरू करता है लेकिन वो पैसे भी टूप चाते है और उन्हें घर से बेघर होना पड़ता है तबी एक दिपक अपनी मा से बोलता है मा अगर पंदर दिन के अंतर हमने घर पे उठाया वा लोन भरा नहीं तो हमें घर खाली करना होगा लेकिन बेटा हम कहां जाएंगे अगर हमें घर खाली कर देंगे हमारे गाओं वाले घर पे केस चल रहे हैं और किराये पे रहने के लिए हमेरे पैस पैसे ही नहीं है मैं देखता हूं मा को जुगा लगाता हूं और क्या ही करूंगा ये सब कुछ बहु की वज़ा से हुआ है बहु पूरे दिन अपने ससुराल को भिखारी ससुराल बोलती रहती है देखो, सच में उसका ससुरार बिखारी हो गया घर की लक्षमी होके अगर वो हमेशा ही ऐसे बोलती रहेगी तो क्या ही होना था, इसलिए हम सच में ही बिखारी हो गए मा, नीथी को कुछ मत कहिएगा, उसकी कोई गलती नहीं है वो सही कह रही थी, एक लड़की शादी करके, एक घर से दूसरे घर जाती है वो बस इतना ही चाती है, कि वहाँ उसको इज़त मिले और उसके पती का, उसकी सास का, उसके पूरे घर का सम्मान हो लेकिन हमने क्या किया मा, हमने उसके घरवालों से चीज़े मांग मांग कर उसकी बेस्ती करवाते रहे लोग उसको ताना सुनाते थे और हम लोग, हम लोग बेशर्मों की तरह चीज़े मांगते थे अपने पती और सास की बाते सुनकर दूर खड़ी निधी सुन रही थी जिसे सुनकर उसे खुशी होती है कि उसके सस्राल वालों को अपनी गलती का एहसास होता है और अपनी गलती पर पश्टा रहे होते हैं इसके बाद नेधी अपने कमरे में जाती है और अपनी सारी सेविंग निकाल कर तीपक को दे देती है, जिससे वो घर का लोन उतार देता है, कुछ टाइम बाद उसे वापस से रोकनी मिल जाती है, देरे देर उनके सरसुराल में सब कुछ पहले की तरह हो जाता है, सिवाइ स्सुराल वालों से भीक मागने की आदत को छोड़ कर